अस्राइब अलेकूम, वेलकम टू फाहास फूट फंटेसी, आज मैं आपके लिए लाई हूँ रेसिपी चिकन ग्रिल सेंडविजेस की, बहुत ही इजी और सिंपल सी रेसिपी है, इसके लिए हमें जिन इंग्रीडियन्स की जरूरत पढ़ेगी, उसमें सबसे पहले हम ले ल में यह क्रिपने लेंगे आपक अलवीक स्षीपी ले लेकलए लेंगे करीबक छॉप्ट कीने है mede की फाह लें। की लिए क्रीब चीर हम लेंगे फोर वोट नेटेबल स्पूनिदे ग्री अब अाफ़ एपने पैन को स्टोफ पे रखेंगे और अपना स्टोफ मीडियूमय प्याउन कर लेंगे, इसमें बटर डालेंगे, बटर को मेल्ट होने देंगे, फिर हम इसमें चिकन आइट कर देंगे, चिकन आइट करने के बाद हम उसको थोड़ी देर के लिए पकाएंगे, एक से दो मिनट, एक से दो मिनट की बाद हम अपने स्पाइसेस इसमें डालेंगे और उनको भी एक से दो मिनट तक पकाएंगे, फिर हम इसमें अपने ओलिव जैट कर देंगे, अलिव जैट करने के बाद हम इसमें एक जैट करेंगे और उनको भी एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे, अब हम इसमें क्रीम चीज एड़ करेंगे, अगर आपके पास क्रीम चीज ना हो तो आप मियोनीज भी यूज़ कर सकते हैं, अब एंड में हम इसमें लेटर सेट करेंगे और फ्लेम आफ कर देंगे, जब तक हमारी फिलिंग थोड़ी थंडी होती है तो हम अपने ब्रेट के जो है वो कनारे काट लेंगे, इसके यूँ एजिस काट देने से सैंविजिस अच्छे लगते हैं, अगर आप नहीं काटना चाते तो कोई इशू नहीं ना काटें, और इसके जो एजिस कट रहे हैं वो बेस नहीं होंगे, आप इनके ब्रेट क्रम्स भी बना सकते हैं, हमारी ब्रेट फिलिंग के लिए रेडी है, अब हम इसमें फिलिंग डालेंगे और उसको ग्रिल कर लेंगे, मैंने ग्रिल करने के लिए सेंडविच मेकर यूज किया है, अगर आपके पास नहीं हो तो आप सादे पैन में भी इनको ग्रिल कर सकते हैं, हमारे सेंडविच ग्रिल हो चुके हैं, अब हम इनको दर्म्यान में से काट लेंगे और सर्विं डिश में लगा देंगे, आप इन सेंड्वेजिस को अपनी चॉइस के किसी भी सॉस के साथ सर्फ करें या चाय के साथ सर्फ करें मज़ेदार से चिकन ग्रिल सेंड्वेजिस रेडी हो गए है उमीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सबस्क्राइब करें देखने का बहुत शुक्रिया, अल्लाहाफेज